तो TLD की बात करते हैं तो आप देख सकते हो कि जो वर्ल्ड वाइड जो है वो .com TLD जो है वो 73% जो है वो यहाँ पे एक तरह से रेफरिंग डोमेन यहाँ पे यूज़ किया जाता है। और अदर की देखोगे तो O R G four percent, dot net three percent और dot G O V E D U ये सभी one less than one percent और अदर जो है वो 20%। तो ये जो है वो ऐसा आपको देखने को मिलता है TLD का डिस्ट्रीब्यूशन। और TLD मतलब टॉप लेवल डोमेन होता है। .com जो है वो मोस्ट पॉपुलर TLD है और ये जो है वो commercial के लिए यूज़ किया जाता है, या फिर अदर अगर आप सीधे ऑनलाइन आना चाहते हो तो .com का यूज़ कर सकते हो। डॉट ओ आर जी जो है वो यूजुअली organization के लिए यूज़ किया जाता है और कभी-कभी जो है ये एन जी ओ टाइप के वेबसाइट्स के लिए भी जो है वो यूज़ करते हैं। .net की बात करें तो वो जो है वो नेटवर्क रिलेटेड वेबसाइट्स या फिर जो है वो जो ऑनलाइन की रिलेटेड वेबसाइट्स है उनके लिए। डॉट जी ओ भी तो ये तो यूनाइटेड स्टेट की वेबसाइट्स के लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन dot G O V dot I N जैसे ये इंडिया के लिए यूज़ किया जाता है। Dot E D U means educational websites के लिए मेनली यूज़ करते हैं। डॉट आई ओ जो है वो आपकी आर्किटेक्चर मीन्स ये जो है वो टेक कम रिलेटेड कंपनीज़ के लिए ज़्यादा बेटर ऑप्शन रहता है, जिनके लिए जो है वो .com ईजिली अवेलेबल ना हो तो वो डॉट आई ओ या फिर यूज़ कर सकते हैं। एंड डॉट को की बात करें तो ये कंपनी और कॉरपोरेशंस के लिए यूज़ करते हैं। डॉट मी जो है वो एक पर्सनल टच टच के लिए मीन्स अगर आपका अपना खुद का एक वेबसाइट बनाना चाहते हो अपने नाम से अपने पॉपुलैरिटी के लिए तो उसमें आप यूज़ कर सकते हो। डॉट ब्लॉग जो है वो सिंपल से जो है वो आपको ब्लॉग से ही समझ में आ रहा है। तो ऐसे ही जो है वो डिफरेंट टाइप्स के TLD होते हैं। लेकिन अगर आप एक कंपनी के लिए अपने देख रहे हो तो फर्स्ट टारगेट आपका .com होना चाहिए, और .com नहीं मिलता है तो फिर आप डॉट जो है वो ओ आर जी या ई डी यू या फिर स्पेसिफिक नीच वाइज भी आप जा सकते हो।